नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। जैसे कि हमारे Quarter3 की सीरीज चल रही है, Quarter3 रिजल्ट की, तो उसमें वीएलएस का भी आज रिजल्ट आया है। तो रिजल्ट के ऊपर क्या रहा, क्या अभी और तेजी होगी शेयर के अंदर, वो सब जानने के लिए, कैसा रहा रिजल्ट वो सब जानने के लिए अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए वीएलएस के बारे में मैंने समय समय पर आपको अपडेशन देता रहा हूँ vishwaraj sugar के बारे में। तो अब चलते शुगर के अंदर क्या चला, थोड़ा वीडियो लंबा जाने वाला है क्योंकि जो इसका रिजल्ट है वो काफ़ी अल्टीमेट आया है और यहाँ से अब तेजी के इंडिकेशन दिख रहा है, वो क्यों अभी थोड़ी देर में समझाऊंगा आपको। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए vishwaraj sugar की मैं कंपनी की वेबसाइट पर हूँ। तो बेसिकली कंपनी के बारे में मैं पहले भी टाइम टाइम पे अपडेट दे चुका हूँ क्या कंपनी करती है। देखिए शुगर शुगर सेक्टर की कंपनी, शुगर सेगमेंट के अंदर कंपनी, तो ज़्यादा आपको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है नहीं। एथेनॉल भी बनाती है कंपनी, विनेगर भी बनाती है, इन सब चीज़ों का काम ये कंपनी करती है। तो कंपनी का काम तो आपको पूरा पूरा मैंने मैंने प्रीवियस वीडियो में पूरा एक्सप्लेन करके बताया आपको क्या कंपनी का प्रोडक्शन है, क्या कंपनी काम करती है, कैसे करती है, वो सब चीज़ें मैंने प्रीवियस अपनी वीडियो में अपडेट करा है। तो चलिए ज़्यादा समय ख़राब नहीं करते, कैसा आया इसका Quarter3 का रिजल्ट उस पर बात करते हैं। तो देखिए मैंने इसका बीएसई पे एक लेटर ओपन कर रखा है। देखिए आज 15 जनवरी 2022 रात के 8 बज रहे हैं। तो ये देखिए इसमें जो मैंने इसका जो अनाउंसमेंट हुई है, ये रिजल्ट आ गया था 2:30 बजे। तो 2:30 बजे के आसपास रिजल्ट आया था, बट अपडेट पूरा अभी शाम को 7 बजे इसकी अपडेशन पूरी मिली, वो भी अधूरी मिली। अभी इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न अभी अपडेट नहीं हुआ पूरा। तो देखिए हम समझते हैं इसका चार शेयर के अंदर क्या रहा, इसका Quarter3 का रिजल्ट कैसा है वो समझते हैं। सबसे पहले इसकी अर्निंग जो आई है वो आई है लाख के अंदर, लैक्स के अंदर। तो टोटल इनकम जो इनकी आई है 13,417 लाख की, लास्ट क्वार्टर थी 10,271 लाख की और लास्ट ईयर थी अट्ठारह आठ हज़ार दो सौ उन्यासी लाख की। तो देखिए आपको सेल के अंदर मोटा मोटा आपको समझ आ रहा है, सेल में इजाफा देखने को मिल रहा है। ये देखिए आप, तो 13 10 8, यानी कि आप मोटा मोटा देखिए इस क्वार्टर में 13 है, लास्ट क्वार्टर में 10 थी और लास्ट ईयर 8 थी। तो ये सेल में तो आपको मोटा मोटा दिख रहा है, सेल में काफ़ी अच्छा इजाफा देखने को मिल रहा है हमारे को। अब वहीं चलते एक्सपेंस की बात करते हैं, तो देखिए इस क्वार्टर में इनका एक्सपेंस है 10,037 का है, तो लास्ट क्वार्टर में इनका एक्सपेंस है 10,252 का और लास्ट ईयर था 5,149। अब देखिए तो इस क्वार्टर में इनका एक्सपेंस है 10,000 और लास्ट में तो 10,252, तो एक्सपेंस तो कम हुआ quarter quarter wise, but year year wise double हुआ है। तो ऐसा कोई बड़ा बात नहीं है। देखिए हर कंपनी ग्रोथ करती है, बाकी एक्सपेंस इनका मॉरल तक क्या है, सही है, यानी कि एक्सपेंस इनका क्वार्टर क्वार्टर वाइज तो घटा है ना, तो ईयर ईयर वाइज बढ़ा है, तो कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि लास्ट क्वार्टर में ही दस हज़ार बावन दो सौ बावन था, वो घट के हुआ 10,037। बहुत अच्छा एक्सपेंस, यानी कंपनी ने बहुत अच्छा कंट्रोलिंग करा हर चीज़ों के ऊपर, ये भी काफ़ी अच्छी बात है। अब देखिए ऑपरेशन प्रॉफिट जो आया इनको, प्रॉफिट जो आया टैक्स के बिफोर, देखिए तीन हज़ार तीन सौ अस्सी जो आया इस क्वार्टर में आया, और लास्ट क्वार्टर था उन्नीस का और लास्ट ईयर था इकतीस तीस, तो वो बढ़ के आया, यानी ऑपरेशन प्रॉफिट काफ़ी अच्छा बढ़ मार्जिन देखने को बढ़ के मिला है, यानी दस परसेंट ग्रोथ देखने को मिल रही है ईयर ईयर बाई और क्वार्टर क्वार्टर वाइज, तो इसमें हंड्रेड गुना ग्रोथ देखने को मिल रही है प्रॉफिट के अंदर, बहुत अच्छा इंडिकेशन है। अब इसके नेट प्रॉफिट की बात करते हैं तो देखिए नेट प्रॉफिट आया इनको टोटल इस क्वार्टर में इनको नेट प्रॉफिट आया दो हज़ार नौ सौ चवालीस, लास्ट था उन्नीस और लास्ट ईयर था तीन हज़ार छियालीस। तो ईयर ईयर कंपेरिजन करेंगे प्रॉफिट तो दो परसेंट गिरावट देखने को मिली है, बट ईयर ईयर वाइज काफ़ी क्वार्टर क्वार्टर वाइज काफ़ी अच्छा अल्टीमेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा है, तो ये बहुत अच्छा इंडिकेशन है। अब चलते हैं इसका ईपीएस क्या आया। देखिए अर्निंग पर शेयर इसकी दो रुपये फेस वैल्यू पे क्या आई है। देखिए अर्निंग पर शेयर हुआ है इसका एक एक पॉइंट सत्तावन, लास्ट क्वार्टर था zero zero point one, last year था वन पॉइंट सिक्सटी टू, तो ज़्यादा कोई गिरावट देखने को मिल रही है, बट क्वार्टर क्वार्टर वाइज काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिल रहा है। ईयर ईयर वाइज दो तीन परसेंट का गिरावट देखने को मिली है, वो भी प्रॉफिट और ईपीएस में, बाकी सेल्स के अंदर इजाफा काफ़ी अच्छे देखने को मिल रहा है। तो आप देखिए सबसे मेन पॉइंट क्या होता है किसी भी कंपनी की, उसकी रेवेन्यू रेवेन्यू जनरेट करेगी जब भी तो वो कुछ प्रॉफिट कर पाए, कभी तो अपने कर्जे कम करेगी। कंपनी ने कर्जे कम करे तो यहाँ पे टोटल एक्सपेंस भी इनका कम हो गया, तो इस वजह से इनको ऑपरेशन प्रॉफिट भी इनका बढ़ के आ गया, तो उन्होंने कर्जा कम किया तो ज़्यादा कुछ नहीं, तीन दो तीन परसेंट की गिरावट आपको ईयर ईयर वाई है, बाकी क्वार्टर क्वार्टर वाई रिजल्ट काफ़ी अल्टीमेट आया है। तो इस इस और इस रिजल्ट के अंदर और क्या है प्लस पॉइंट वो देखते हैं। तो देखिए इसके अंदर एक चीज़ दिखाऊंगा आपको मैं कि हमने जो बात करे थे इंटरनेशनल शुगर की डिमांड बढ़ी है, इंटरनेशनल शुगर की कमी आ गई है, तो वहाँ पे आपने देखा होगा शुगर सेक्टर को तेज़ी देखने को मिली थी कि इंटरनेशनल डिमांड बढ़ गई शुगर की कमी की वजह से। देखिए शुगर सेगमेंट के अंदर देखिए इनों की जो सेल हुई है इस क्वार्टर में आठ हज़ार आठ सौ सैंतालीस, लास्ट क्वार्टर थे पाँच हज़ार तीन सौ उनतालीस, लास्ट ईयर थे पाँच हज़ार तीन सौ छियासठ, तो तीन हज़ार लाख की मोटी मोटी बढ़त देखने को मिल रही है आपको। तो ये काफ़ी अच्छा इंपॉर्टेंट था कि इस शुगर कंपनी का अगर रिजल्ट इतना अच्छा आ सकता तो आप जो भी शुगर कंपनी का रिजल्ट आएंगे तो वो तो अल्टीमेट ही देखने को मिलेंगे आपको। vishwaraj sugar जैसी कंपनी अच्छे रिजल्ट घोषित कर रही है तो बाकी कंपनी तो अल्टीमेट, जैसे इस शुगर की इसकी डिमांड बढ़ी है, देखिए पाँच हज़ार से बढ़ के सीधा आठ साढ़े आठ हज़ार हुई है, तो ये बहुत अच्छा प्लस पॉइंट है कि जो इंटरनेशनल शुगर की डिमांड थी और डोमेस्टिक और नेशनल जो शुगर की डिमांड थी उसमें इस, इस कंपनी ने भी पार्टिसिपेट करा, तो इस पार्टी पार्टिसिपेट करने के बाद इस कंपनी को अच्छा खासा प्रॉफिट भी अर्न हुआ है। ठीक है, तो ये भी बहुत अच्छी बात है इसके अंदर। अब चलते हैं इसके अंदर और क्या है, तो देखिए टोटल लायबिलिटीज़ के अंदर कमी मेरे देखने को मिली है ये रे भाई। देखिए इस क्वार्टर में इनकी टोटल लायबिलिटीज़ अभी दिखाता हूँ मैं आपको। इस क्वार्टर में टोटल लायबिलिटीज़ इनकी देखिए कितनी है, सत्तर हज़ार नौ सौ अट्ठासी, और लास्ट क्वार्टर थी चौवन हज़ार नौ सौ एक और लास्ट ईयर थी बहत्तर हज़ार सात सौ छियासठ। तो ईयर ईयर वाइज गिरावट देखने को मिली है, क्वार्टर क्वार्टर बढ़ोत देखने को मिली है। तो अल्टीमेट हम कहेंगे रिजल्ट काफ़ी अच्छा है, रिजल्ट उम्मीद से काफ़ी अच्छा है। लोगों ने तो इसमें उम्मीद छोड़ रखी है vishwaraj sugar industry limited के अंदर एक Pennyshare की तरह ट्रेड करता, बट अब मुझे लगता है यहाँ से अब तेजी दिखाएगा, दोबारा से अपर सर्किट के लेवल दिखाएगा। वो क्यों, अभी बताता हूँ मैं आपको। तो देखिए इसके अंदर एक दो अनाउंसमेंट हुई थी दिसंबर, देखिए दो अनाउंसमेंट हुई थी कंपनी की। तो कंपनी ने अपनी जो फेस वैल्यू दस रुपये थी, फेस वैल्यू दस रुपये का शेयर था, वो घटा के कंपनी ने दो रुपये फेस वैल्यू कर दिया था, ठीक है ना। वो रिकॉर्ड डेट कब किया, बाईस अक्टूबर 2021, यानी कि इसे फाइनेंशियल ईयर में करा इन्होंने बीस और इक्कीस में। एक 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 न्यूज़ तो ये थी जिस वजह से गिरावट देखने को मिली थी। देखिए दस रुपये वाले फेस वैल्यू वाला दो रुपये करेंगे तो आपको स्प्लिट करके शेयर तो मिल गया, सब डिवीजन तो मिल गया होगा आपको, बट उस लेवल पे वैल्यू पे शेयर को जाना भी तो था। यानी दस रुपये वाला शेयर अगर आपको दो रुपये में करें तो उसका बदले आपको दस इंटू वो कर लीजिए तो उतने शेयर आपको एक्स्ट्रा मिल गए। तो उस शेयर को कवर करने के लिए उस वैल्यू पर शेयर आने के लिए इस शेयर के अंदर गिरावट देखने को मिली आपको। और दूसरा इसके अंदर क्या था, जब इनका फाइनेंशियली फाइनेंशियल ईयर 2020 और 21 का जो रिजल्ट इन्होंने घोषित किया था, तो 21 अक्टूबर को इन्होंने डिविडेंड दिया पर शेयर पे एक रुपये का, ये भी बहुत अच्छा इंडिकेशन था। तो ये दो न्यूज़ उन्होंने अनाउंस इस क्वार्टर के रिजल्ट में इन्होंने इंक्लोज करी है, यानी कि डिस्क्लोज करी है, ये काफ़ी अच्छी बात है। तो कंपनी ने बहुत ट्रांसपेरेंसी के साथ ये रिजल्ट घोषित करा, बहुत अच्छा रिजल्ट है, बहुत अल्टीमेट है। यहाँ से vishwaraj sugar के अंदर आपको तेजी देखने को मिलेगी, वो अभी थोड़ी देर में बताता हूँ। तो देखिए vishwaraj sugar का जो रिजल्ट है काफ़ी अच्छा है, क्वार्टर क्वार्टर वाइज काफ़ी अच्छा रिजल्ट है। ईयर ईयर वाइज दो तीन परसेंट डाउन है, इससे कोई बड़ी बात नहीं है, ज़्यादा डाउन नहीं, ज़्यादा वो नहीं है, बस सेल्स के अंदर इजाफा। मैंने हमेशा बोला जिस कंपनी की सेल होगी उस कंपनी के अंदर अच्छी तेज़ी देखने को मिलेगी आपको। अब इस शेयर के अंदर जो इसमें नेगेटिव तो जितना गलत होना था, जितना बेकार होना था वो हो चुका है। अब मगर यहाँ से तेज़ी के इंडिकेशन मेरे को दिख रहे हैं जिससे इसका रिजल्ट आया। अब चलते इसका मार्केट कैप समझते थोड़ा सा, तो वो देखिए तो vishwaraj sugar industry limited आपको Nse Bse दोनों मिलेगा। तो इसका मार्केट कैप है चार हज़ार उनहत्तर करोड़ रुपये का, चार सौ उनहत्तर करोड़ रुपये का सॉरी। स्टॉक पी है उन्नीस पॉइंट जीरो का, स्टॉक आर ओ सी एस का एट पॉइंट ट्वेंटी वन परसेंट का, बुक वैल्यू ग्यारह रुपये छः पैसे की है और R O return of equity three point seventy six percent का। कंपनी ने डिविडेंड दिया जीरो पॉइंट एट्टी परसेंट का, फेस वैल्यू इसकी दो रुपये की हो गई है। वो मैंने आपको थोड़ी देर पहले पता था, पहले दस रुपये से अब दो रुपये हो गई है। तो कंपनी क्या कर रही है, क्वार्टर क्वार्टर वाइज रिजल्ट अच्छे दे रही है और कंपनी ने अपना जो कर्जा देने के दिन है वो तैंतीस पॉइंट छियालीस से घट के पच्चीस पॉइंट तिहत्तर कर दी है। एक इंडिकेशन ये है। बाकी इसका अभी शेयर होल्डिंग पैटर्न अपडेट नहीं हुई है। अब इसके अंदर चलते हैं और क्या पॉजिटिव साइन है वो समझते हैं। तो देखिए इसका जो फ्राइडे के दिन इसके साथ ट्रेडिंग रहा उस बारे में बात करते हैं। तो फ्राइडे के दिन ये जीरो पॉइंट ट्वेंटी परसेंट के साथ गिरावट के साथ ये बंद हुआ है। तो ये ओपन होता पच्चीस रुपये पे, हाई मारा पच्चीस रुपये साठ पैसे का, लो मारा चौबीस रुपये अस्सी पैसे का, फिफ्टी टू हाई है इसका पैंतालीस रुपये अस्सी पैसे का।
52 लो है बीस रुपये बीस पैसे का, 52 लो है बीस रुपये बीस पैसे का। और अभी ट्रेड कितने पे कर रहा है, 24 का इसका लो बनाया था फ्राइडे के दिन ही। तो 52 लो से तो अपना बिल्कुल नियर बाय पे चल रहे हैं। अब पाँच दिन के अंदर अंदर इन्होंने हमारे को माइनस में आठ परसेंट रिटर्न दिए हैं। वन मंथ के अंदर इन्होंने इक्कीस परसेंट रिटर्न दिया माइनस में। सिक्स मंथ के अंदर भी इसने हमारे को बारह परसेंट रिटर्न दिया। ईयर टू डेट के अंदर तो zero percent, zero point two percent return दिया माइनस में। आप देख सकते हैं पिछले एक साल से शेयर के अंदर मूवमेंट ही नहीं आई है। मूवमेंट की वजह मैंने आपको बता दिया, लास्ट जो क्वार्टर का रिजल्ट था वो ईयर ईयर वाइज वो क्वार्टर क्वार्टर वाइज डाउन था, और इस बार जो रिजल्ट था वो अल्टीमेट है। अब चलते हैं इसके चार्ट के अंदर। तो देखिए चार्ट पे क्या इंडिकेशन है, मैंने इसका डेली चार्ट ओपन कर रखा है। तो डेली चार्ट पे देखिए जब ये अपना 52 हाई मारा तो जब से दबा दब दबा दब गिरता ही जा रहा है। अब मगर गिरने के बाद अभी देखिए लास्ट दो दिन से संभल रहा है। संभलने के यहाँ पे जो जो ये ग्रेवस्टोन डोजी बनी है तेजी को इंडिकेशन दे रही है, पैराशूट डोजी भी बोलते हैं इनको हम लोग। तो पैराशूट जो कैंडल ये बन रही है तो ये तेजी को इंडिकेशन दे रही है। तो देखिए यहाँ पे क्या है कि जो जितना इसको गिरना तो वो गिर चुका है। आप देख सकते हैं 52 लो के अपने पास चल रहा है ये, और इसका जो Quarter3 का रिजल्ट है वो काफ़ी अल्टीमेट आया। तो मुझे लगता है यहाँ से तेजी देखने को मिलेगी आपको। तो यहाँ से मैं कोई आपको फ्रेश बाइंग के बोल रहा हूँ कि यहाँ से आप फ्रेश बाइंग कर सकते हैं, क्योंकि अपने 52 लो के आसपास है तो बाई करिए और इसको अपने पोर्टफोलियो में लेके छोड़ जाइए। आने वाले टाइम पे तीस रुपये के ऊपर रहेगा, एक महीने के अंदर तीस रुपये के ऊपर जाएगा, क्योंकि जिस तरह से इसका Quarter3 का रिजल्ट है बहुत अच्छा रिजल्ट आया। रिजल्ट का इंपैक्ट आपको देखने को मिल जाएगा। मेरा मानना है कि आप उसमें फ्रेश बाइंग कर सकते हैं। अगर आपके पास ऊपर लेवल पर तो होल्ड रखिए, और जितना गिरना तो वो गिर चुका है। अब यहाँ से न्यू लेवल देखने को मिलेंगे। अभी चार्ट के अकॉर्डिंग मुझे जो लगता है यहाँ से जो पहला टारगेट देखने को मिल रहा है, जिस तरह से इसका रिजल्ट आया तो मुझे यहाँ से तीस रुपये के लेवल आपको दस से पंद्रह दिन में देखने को मिलेंगे यहाँ से। तो आपको क्या करना है, इस शेयर को अपने पोर्टफोलियो में ऐड रखिए। अगर ऊपर के लेवल है तो फिर भी इसे होल्ड रखिए। अभी ये जब तक गिरना तक गिर चुका है, अभी तेजी के इंडिकेशन दिखा रहा है जिस तरह से रिजल्ट आया है। मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपके अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलिए। Thank you so much for watching this video.